बोलो श्री Prannath प्यारे की, बोलो श्री Satguru महाराज की। केती कहूँ मेहर महबूब की, जो रूहें देखो सौर कर। श्री महामती कहे मेहर अलेखे, जो देखो रूह की नजर, जो देखो रूह की नजर। निस्बत का प्रकरण। देख तू निस्बत अपनी, मेरी रूह तू आँखा खोल। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। अक्षरातीत धामधनी श्री राज जी श्री इंद्रावती जी के हृदय धाम में विराजमान होकर खिलवत के इस प्रकरण के माध्यम से सभी ब्रह्म सृष्टियों को अपनी आत्म जागृति की तरफ प्रेरित कर रहे हैं। पिछली चर्चा जिसमें हमने सुना था कि राज्य की मेहर ब्रह्म सृष्टियों पर पल पल हो रही है। जिस प्रकरण को आज हमने लिया है उस प्रकरण की भी जो आखिरी चौपाई है कह रही है केती कहूँ मेहर महबूब के, क्योंकि उसके बाद ये प्रकरण शुरू होता है, नवा प्रकरण। दोनों प्रसंग आपस में जुड़े हुए हैं। अंतिम चौपाई कह रही है केती कहूँ मेहर महबूब की, जो रूहें देखो सहूर कर। श्री महामती कहे मेहर अलेखे, जो देखो रूह की नजर। किसकी नजर से? रूह की नजर से देखने के लिए। ब्रह्म सृष्टियों को कहा जा रहा है कि राज्य की मेहर ब्रह्म सृष्टियों पर पल पल हो रही है। महामती कहे तुम पर मोमिनो, दम दम जो बरतत सो सब इश्क हक का पल पल मेहर करत। लेकिन उस मेहर को समझने के लिए कौन सी नजर चाहिए? जो देखो रूह की नजर। लेकिन चूंकि अब तक हमारी रूह की नजर खुली नहीं है, हम खुद को और दूसरे को शरीर और जीव की दृष्टि से ही देखते हैं। अगर कोई मुझसे पूछे या हमसे पूछे कि हमारा परिचय कौन सा है, हम अपना कौन सा परिचय देंगे?
शरीर का नाम बताएंगे, शरीर की पहचान बताएंगे, इस शरीर के माता-पिता का नाम बताएंगे, जिससे संबंधित ये शरीर है उसका नाम बताएंगे, जिस जगह से हम संबद्ध हैं इस दुनिया में उस जगह का नाम बताएंगे, अपनी उम्र बताएंगे। लेकिन क्या हमारी पहचान इतनी ही है? इस शरीर का नाम जो वर्तमान में है, मान लीजिए मैं स्वयं के उदाहरण से बताता हूं, अगर मेरे इस शरीर का नाम अशोक नहीं होता, कुछ और रखा जाता, तब भी मैं तो मैं ही हूं, नाम अलग है। मेरे गुण, कर्म और स्वभाव में कोई भिन्नता रहेगी तब? अगर मेरा नाम बदल दिया जाए तो मेरे गुण, कर्म और स्वभाव में कोई फर्क आएगा? नहीं। हम अपना पता देते हैं कि हम फलाने स्थान से आए हैं, फलानी जगह से आए हैं। अगर मैं उस जगह को छोड़ करके किसी दूसरे जगह पर जाऊंगा तब भी मैं तो मैं ही रहूंगा। इसका मतलब हमारा परिचय या हमारी पहचान या जिसको हम निस्बत करें, हमारा संबंध न इस शरीर से है न इस संसार से है। क्योंकि हमने दोनों को बदल के देखा, शरीर के नाम को भी बदल के देखा, जिस स्थान से हम जुड़े हुए उस जगह को भी बदल के देखा, लेकिन हम स्वयं में कोई परिवर्तन नहीं देख रहे। और जिसको हमने अपना समझा है, जिसको हमने अपना माना है, हमें सबसे ज्यादा नजदीकी कौन लगता है? कोई भी ले लीजिए, हम हमारे द्वारा अर्जित धन को अपना समझते हैं कि इस पर हमारा अधिकार है। हमारे द्वारा जोड़े गए लोगों के परिवार को, कुटुंब को अपना समझते हैं, मानते हैं और कहते हैं ये हमारा परिवार है। उसके बाद थोड़ा दूर जाएंगे तो परिवार से अलग गांव के लोग होते हैं, हमारे मित्र होते हैं, सगे संबंधी होते हैं और इष्ट मित्र होते हैं। कहते हैं कि ये हमारे गांव वाले हैं, ये हमारे शहर वाले हैं, उनको हम अपना मानते हैं। अगर पुरुष है तो पत्नी को अपना मानता है, अगर स्त्री है तो पति को अपना मानती है।
और सबसे नज़दीकी अगर किसी को कहें कि हमारा सबसे नज़दीकी कौन है, तो हम स्वयं हैं। सबसे ज़्यादा प्रेम हम किससे करते हैं? स्वयं से ना, अपने शरीर से। जीव और आत्मा की तो बात ही नहीं करें अभी। सबसे ज़्यादा प्रेम हम अपने शरीर से करते हैं, क्योंकि अगर मान लीजिए जीव से भी प्रेम करते अपने, तब भी जीव के कल्याण के लिए भी कुछ तो सोचते। अभी हमारे जितने भी कर्म हैं वो किसमें निहित हैं? शरीर को खिलाने में, पिलाने में, सुलाने में, इसको सजाने में, संवारने में और आकर्षक दिखाने में, इसी में सारे कर्म निहित हैं, है कि नहीं? एक सवाल मैं अधिकतर जगह पे पूछा करता हूँ, शायद आप में से आधे से ज़्यादा लोगों ने सुना भी होगा, फिर भी सवाल दोहरा रहा हूँ। अगर आपसे पूछा जाता है कि हम जीने के लिए खाते हैं या खाने के लिए जीते हैं, जवाब क्या देते हैं? हम जीने के लिए खाते हैं या खाने के लिए जीते हैं, तब हमारा जवाब क्या होता है? हम जीने के लिए खाते हैं। सुनने में भी अच्छा लगता है, क्योंकि अगर मैं कहूँ कि नहीं मैं तो खाने के लिए जीता हूँ, अच्छा नहीं लगेगा। हम कहते हैं कि हम जीने के लिए खाते हैं, तो फिर खाने के बाद जब जिया जाता है तो जी करके क्या करते हैं? मान लीजिए सुबह नाश्ता किया, दिन भर के लिए हो गया, लेकिन हमने दिन भर क्या काम किया? शाम को कैसे खाएं, ठीक है, यही तो हम कर रहे हैं। सुबह खाते हैं, उससे जो ऊर्जा मिलती है उससे शाम के खाने को ढूंढते हैं, शाम के खाने की व्यवस्था करते हैं, घुमा फिरा कर, तो हम खाने के लिए जी रहे हैं, ठीक है। सीधी तरह से स्वीकार नहीं कर रहे हैं, लेकिन घुमा फिरा करके देखा जाए तो हम खाने के लिए जी रहे हैं, क्योंकि हमारे सारे कर्म जीवित हो रहने के लिए हम खाते हैं और खाने के बाद फिर अगली बार खाने के लिए पूरा प्रयास कर रहे होते हैं। इसका मतलब हमारे पूरे के पूरे कर्म शरीर को खिलाने पिलाने में निहित हैं। अब चूंकि खाना तो बेसिक नीड है, आधारभूत आवश्यकता है, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हम कर रहे हैं, बहुत सारे काम कर रहे हैं, लेकिन वो भी किसके लिए कर रहे हैं? शरीर के लिए। इसलिए मैंने कहा कि हम अपना सबसे प्रिय मानते हैं अपने शरीर को। अगर जीव को भी प्रिय मानते, जीव से भी अगर हमारा प्रेम होता, आत्मा का प्रेम तो और ऊपर की बात है, जीव से भी हमारा प्रेम होता तो जीव के कल्याण के लिए भी हम अध्यात्म के मार्ग पर बढ़ते। तो हमने सबसे नज़दीकी किसको समझा? सबसे ज़्यादा प्यार किया हमने शरीर से, उसके बाद में शरीर से जुड़े हुए संबंधियों से, इस शरीर से अर्जित धन संपत्ति से, और फिर उसके आधार पर पलने वाले, उसके आधार पर चलने वाले लोगों से हमने सबसे ज़्यादा नज़दीकीपन रखा। अब अंत में इसका परिणाम क्या निकलता है?
तो हमारे मनीषियों ने कहा, धनानी भूमौ, धन कहाँ रह जाती है? भूमि में, जमीन में, इसी धरती पर। पशवश्च गोष्ठे, जानवर कहाँ रह जाते हैं? गोष्ठ में, गोठ में, गौशाला में। भार्या गृहद्वारी, पत्नी कहाँ तक साथ देती है? घर के दरवाजे तक, शमशान घाट तक तो वो भी नहीं जा पाती है। जनः श्मशाने, दूसरे लोग कहाँ तक जाते हैं? शमशान घाट तक। देहस चितायाम, सबसे नजदीकी शरीर था, शरीर कहाँ तक साथ देता है? चिता तक, है ना। शरीर भी तो चिता तक ही जाता है, लेकिन हमारे साथ क्या जाते हैं? कर्मानुगो गच्छति जीव, एक जीव के साथ तो हमारे द्वारा किए गए कर्म ही जाते हैं। अब हमने चूंकि सारे के सारे कर्म शरीर को ही सजाने में, संवारने में किया, तो फिर उन कर्मों का फल भी शरीर के साथ साथ ही खत्म हो गया। हमारे पास क्या बचा? कुछ नहीं। तो पहली जो पहचान थी हमारी शरीर और शरीर से जुड़ी हुई, वो हो गई समाप्त। उसके बाद जीव की बारी आती है। चूंकि जीव अपने आप में अकेले में तो कुछ नहीं कर सकता बिना शरीर के, जीव को शरीर का साथ चाहिए। और आत्मा जो परमधाम से इस खेल को देखने के लिए आई है, वह आत्मा कभी गर्भ में प्रवेश नहीं करती, वो जीव के ऊपर बैठ करके खेल को देखती है। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ है, जो जीव, जिस जीव के ऊपर आत्मा बैठ करके लीला कर रही थी, उसने क्या किया? वाणी कहती है, जीवे आत्म अंधी करी, मिल अंतस्करण अंधेर, गिरदवाए अंधी इंद्रियां, तीन लई आत्म को घेर। क्या किया है? इंद्रियों और अंतस्करण के साथ मिलकर के जीव ने आत्मा को भी अंधा बना दिया है। कैसे? जिस जीव के ऊपर बैठ करके खेल को देखना था, वो जीव स्वयं दूसरे के ऊपर इस तरह से निर्भर हो गया कि जीव स्वयं कुछ नहीं देख पा रहा है। मान लीजिए एक राजा दूसरे राज्य में जाता है अतिथि के रूप में। अब वहां वो राजा नहीं है, वहां वो कर्ता नहीं है। जिस व्यक्ति के पास, जिस राजा के पास वो अतिथि बन करके गया है, गेस्ट बन करके गया है, अब वहां पर कर्ता कौन है? वो राजा। वो उस राजा को अपने रथ में बैठा करके नगर दिखाने के लिए लेके जाता है, शहर दिखाने के लिए ले जाता है। जैसे ही वो रथ में बैठता है, अगर ऐसा हो कि उस रथ का सारथी ही राजा के नियंत्रण में ना हो, रथ का सारथी राजा के नियंत्रण में ना हो तो फिर आत्मा क्या देखेगी? जो राजा दूसरे राज्य का गया है वो क्या देखेगा? जहां जहां वो सारथी लेकर के जाता है उसी को तो देख पाएगा, राजा के हिसाब का कुछ नहीं देख पाएगा। इसी तरह से आत्मा जिस जीव के ऊपर बैठ करके उसे खेल देखना था, वह जीव मन और इंद्रिय के वश में हो गया है। इसलिए कहा जीवे आत्म अंधी करी मिल अंतस्करण अंधेर। अब जीव वही देख रहा है जैसा मन इंद्रियों के माध्यम से दिखाना चाह रहा है, और आत्मा अब क्या देख सकती है? जैसा जीव अनुभव कर रहा है आत्मा भी वैसा अनुभव कर रही है। इसलिए तो वाणी ने कहा तुम आइया छल देखने भील गैया माहे छल। ब्रह्म सृष्टियां छल देखने के लिए आई, लेकिन वो उस छल में उसी तरह से डूब गई जैसे कि इस माया के जीव पहले से डूबे हुए थे। देखने के लिए आए थे लेकिन अपने आप को खेल का करता धरता समझने लग गए। इसलिए अब कह रहे हैं देख तू निस्वत अपनी मेरी रूह तू आंखा खोल। यहां आकर के तुझे जीव की नजर के ऊपर अपनी नजर डाल करके इस खेल को देखना था। जीव मन और इंद्रियों के वश में हो गया, अब तुझे स्वयं की आंख खोलने की जरूरत है, क्योंकि जब तक तू स्वयं की नेत्रों को अर्थात आत्मिक दृष्टि को नहीं खोलेगी तब तक राज्य के स्वरूप की और उनके मेहर की पहचान नहीं हो सकती। इसलिए इससे पूर्व प्रकरण के अंतिम चौपाई में कहा महामती कहे मेहर अलेखे जो देखो रूह की नज़र। और उस मेहर को पहचान करवाने के लिए इंद्रावती जी ने कहा कि उस मेहर की अगर पहचान करानी है तो ब्रह्म सृष्टि है मेरी, ब्रह्म सृष्टि है मेरी आत्मा, तू सबसे पहले अपनी आँखा खोल, अपनी आँख खोल। इसलिए कह रही देख तू निस्वत अपनी मेरी रूह तू आँखा खोल। जीव की नजर से देखते हैं तो केवल माया दिखाई पड़ती है, क्योंकि जीव स्वयं भी अपनी नजर से नहीं देख पा रहा है, जीव मन और इंद्रियों के माध्यम से देख रहा है। इसलिए ब्रह्म सृष्टियों को कहा जा रहा है कि तुम अपनी आंखें खोल लो, क्योंकि कह रहे हैं ते तेरे कानों सुने कि हे मेरी आत्मा, तूने अपने कान से क्या सुन रखा है? हक बका के बोल।
अगर परमधाम की ब्रह्म सृष्टि ने परमधाम का ज्ञान नहीं सुना होता तो उसको दोष नहीं दिया जा सकता था कि ब्रह्म सृष्टि जागृत नहीं हो रही है, उसके ऊपर कोई गुनाह नहीं था। क्या कहते हैं, जब लग भूली वतन तब लग नाही दोष, जब जागी हक इल्मे तब भूली सिर अफसोस। जैसे दुनिया का कानून है, भारतवर्ष का कानून मान लीजिए, वही अपराध अगर 18 वर्ष से कम उम्र का व्यक्ति, जिसको हम नाबालिग कहते हैं, नाबालिग व्यक्ति अगर वही अपराध करता है तो उसके लिए दूसरे प्रकार की सजा का प्रावधान है, और वही अपराध कोई बालिग करता है तो उसके लिए दूसरी सजा का प्रावधान है। तो सोचिए कि जो सबसे बड़ा न्यायकारी है वो किसी के ऊपर अन्याय कैसे कर सकता है। तो अब तक अगर हमने परम धाम का ज्ञान नहीं सुना होता, यहाँ मान लीजिए बहुत सारे सुंदर साथ बैठे हैं, उनमें से कुछ ऐसे हैं जो हो सकता है पहली बार वाणी की चर्चा सुन रहे हैं, पहली बार इस तरह से खिलवत की वाणी सुन रहे हैं, तो उनके लिए छूट है, उनके लिए माफ है। लेकिन कह रहे हैं जब जागी हक इल्मे, आत्मिक दृष्टि से जागृत होने के बाद भी वो दूर की बात है, लेकिन अगर ज्ञान से भी जागृत हो गए, कह रहे हैं ना जब जागी हक इल्मे, यहाँ पर ध्यान की भी बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर चितवनी की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर मारिफत की अवस्था की बात नहीं कर रहे हैं। कह रहे हैं कि अगर इल्म से भी एक बार जागृत हो गए, एक बार वाणी की चर्चा अगर सुन ली और एक बार हमने Prannath जी के स्वरूप की पहचान कर ली, एक बार के लिए ही अगर हमने ये कहा कि हमने Prannath जी के स्वरूप को पहचान लिया है और हमारा ईमान उनके ऊपर है, और ऐसा कहने के बाद, इस तरह से पहचान करने के बाद अगर हम उनको दोबारा भुला देते हैं तो फिर हमें पश्चाताप की अग्नि में जलना पड़ेगा। इसलिए कह रहे हैं ते तेरे कानों सुने हक बका के बोल। तूने कहाँ के बोल सुन रखे हैं? हक कहते हैं सत्य और बका कहते हैं अखंड। अखंड परमधाम के तूने शब्द सुन रखे, और कब से सुन रहे? कब से सुन रहे? हमारी आत्मा अलग-अलग जीवों के ऊपर बैठ करके पिछले लगभग 400 वर्षों से सुन रही है, वो अलग। इस जीव के ऊपर हमारी आत्मा जब बैठी तो हमारे जीव ने वाणी के ज्ञान को कब से सुना?
कोई पाँच साल से सुन रहा है, कोई दस साल से सुन रहा है, कोई बीस साल से सुन रहा है, कोई पच्चीस साल से, चालीस साल से, पचास, साठ साल, सत्तर साल से भी हम वाणी को सुनते आ रहे हैं। और इतना होने के बाद भी एक तरफ हम अगर एक चरण कह दें, चौपाई पूरी फटाफट कर लेते हैं। अगर हमसे कहा जाए ए बानी सुनते जिनको आवेश न आया अंग, सो नहीं नहचे वासना, ताको करूं जीव भेलो संग, चौपाई सबको याद है। इस चौपाई को न जाने हमने दर्जनों बार सुना होगा। एक चौपाई हम हमेशा गाया करते हैं और ऐसा नहीं कि ये चौपाई किसी को याद नहीं है, किसी से भी पूछा जाएगा आधा चरण तो याद ही होगा कम से कम। कहते हैं कुर्बानी को नाम सुन मोमिन, चौपाई पूरी कीजिए ना। कहते हैं कुर्बानी को नाम सुन मोमिन उलसत अंग, पीछे होते जो मोमिन दौड़ लिया तीन संग। यहाँ सिर्फ नाम सुनने की बात की जा रही है। कुर्बानी शब्द को सुनते ही ब्रह्म सृष्टियों के हृदय में उमंग आने लगता है, उल्लास आने लगता है कि हमें कुर्बानी का अवसर मिल रहा है, हमें सेवा का अवसर मिल रहा है, हमें अपनी आत्मा को राज्य के चरणों तक पहुंचाने का अवसर मिल रहा है, अथवा अपनी आत्मा के हृदय में युगल स्वरूप की शोभा श्रृंगार को बसाने का अवसर मिल रहा है। लेकिन यहाँ तो हम कुर्बानी को केवल सुन नहीं रहे हैं। क्या ऐसा है कि हमने सिर्फ कुर्बानी शब्द को सुना है? बीतक हम हर बार सुनते हैं, हर साल सुनते हैं, अलग-अलग तरह से सुनते हैं, स्वयं पढ़ते हैं। तो बीतक में हम उन उदाहरणों को प्रत्यक्ष देखते हैं। पहली बात, कुर्बानी शब्द को सुना, उसके अर्थ को समझा, फिर उसके उदाहरण को भी देखा कि इन ब्रह्म सृष्टियों ने, चाहे वो श्री लालदास जी हो, चाहे मुकुंद दास जी हो, चाहे दिल्ली में औरंगजेब के पास पहुंचने वाले बारह मोमिन हो, चाहे फिर अष्ट प्रहर की सेवा में जिन्होंने पूरे दस वर्ष तक सुबह छः बजे से लेकर के अगले सुबह छः बजने तक किस तरह से सेवा की, उन सभी ब्रह्म सृष्टियों के नाम सुनते हैं। हमने कुर्बानी शब्द को सुना, उसके अर्थ को समझा और उसके उदाहरण को देखा, और वो तो बात अलग हो गई। वो बात तो हमने बीतक में सुना है, लेकिन क्या हमारे सामने प्रत्यक्ष हमारे दैनिक जीवन में ऐसे उदाहरण मौजूद नहीं है? क्या अभी वर्तमान में हमारे सामने ऐसे उदाहरण नहीं है जिन्होंने कुर्बानी करके दिखाया, जो कुर्बानी की राह पर चल रहे हैं, ऐसे उदाहरण हमारे पास नहीं है? कुछ सुंदर साथ जो सरकार श्री से जुड़े हुए हैं, सरकार श्री ने कुर्बानी करके दिखाया।
शुगर का रोग था उन्हें, मधुमेह, डायलिसिस चल रही है, इंसुलिन के इंजेक्शन लग रहे हैं, और फिर भी सुंदर साथ को जगाने के लिए वो चर्चा नहीं छोड़ रहे हैं। और हम क्या कर रहे थे उस समय में, हम क्या कर रहे थे? सरकार श्री का जब तन छूटने वाला था, अंतिम अवस्था चल रही थी, तब भी जाकर के सुंदर साथ सरकार श्री से कह रहे थे कि सरकार जाते जाते कुछ सुना दीजिए। जब पूरे जीवन सुनाने से समझ में नहीं आया तो जाते जाते ऐसा कौन सा चमत्कार कर देंगे? ये तो भगवान दास रेवादास वाली स्थिति हुई ना। 22 दिन तक साथ में रहे, तब कुछ नहीं सुना, कुछ नहीं समझा, न समझने की कोशिश की, माया और माया ही मांगते रहे। लेकिन जब श्री जी जा रहे थे तभी किसी दूसरे के कहने से क्या कहा, श्री जी के पास जाकर के जाते जाते कुछ सुना दीजिए। आज जब हम बीतक की चर्चा सुनते हैं तो भगवान दास रेवादास की जब बारी आती है तो हम नाक भौं सिकोड़ते हैं कि उसने तो श्री जी के स्वरूप की पहचान नहीं की। और केशव दास जी का जब नाम आता है तो हम कहते हैं कि अरे केशव दास जी तो बहुत अच्छे सुंदर साथ थे, एक बार नाम सुनते ही उन्होंने कह दिया यह तो अक्षरातीत था, तुम न करी पहचान। लेकिन हमने क्या किया, हम जज बन के बैठ गए कि एक तराजू में भगवान दास रेवादास को रख दिया, दूसरे तराजू में केशवदास जी को रख दिया, और हम कह रहे हैं कि केशवदास जी का पलड़ा भारी है, भगवान दास रेवादास का पलड़ा हल्का है। और हमारा पलड़ा, जज कौन होता है? जो दोनों प्रतिभागी से बड़ा होता है, है कि नहीं? दोनों से जो ज्यादा जानकार होता है वही तो जज कर सकता है दोनों को। और हम क्या कर रहे हैं, हम कभी मुकुंद दास जी को कह रहे हैं कि मुकुंद दास जी ने पूरा समर्पण नहीं किया उदयपुर के प्रसंग में, ठीक है। गोवर्धन जी को दिल्ली के प्रसंग में लालदास जी से जब तुलना करते हैं हम तो कहते हैं कि लालदास जी का समर्पण बहुत बड़ा था, उन्होंने तो पूरी समर्पण की, और गोवर्धन दास जी तो मृत्यु से डर गए, ठीक है। लक्ष्मीदास जी का पूरा समर्पण नहीं था, लक्ष्मीदास जी को श्री जी के स्वरूप की पह-, पूरी पहचान नहीं थी। हम इस तरह से सबको जज करते फिरते हैं पूरी बीतक में, लेकिन पूरी बीतक में से हम एक भी उदाहरण अपने लिए नहीं रखते कि हमारी स्थिति कौन सी है। औरंगजेब की जो अवस्था थी, औरंगजेब की जो अवस्था थी उससे भी निकृष्ट हमारी अवस्था है। बिहारी जी की जो स्थिति थी उनसे भी गई गुजरी हमारी अवस्था है, लेकिन हम किनको जज कर रहे हैं?
हम कभी हमने अपने लिए तो नहीं सोचा कि हमारी स्थिति कौन सी है। औरंगजेब ने कभी वाणी-चर्चा सुनी थी? नहीं सुनी ना। उनके पास ज्ञान पहुंचाने के लिए गए, उसने सुना ही नहीं, नकार दिया, इसलिए उसकी वो स्थिति थी। लेकिन आज तो हम रोज वाणी की चर्चा सुनते हैं, हर साल सुनते हैं, हर महीने गोष्ठी करते हैं। आज तो यूट्यूब चैनल में, यहीं पर सामने यूट्यूब चैनल का नंबर दिया हुआ है, यूट्यूब चैनल का लिंक दिया हुआ है। हम रोज वाणी की चर्चा सुनते हैं, चाहे वो किसी की हो। हम रोज वाणी का पारायण रखते हैं, हर हफ्ते रखते हैं या हर महीने रखते हैं। और इतना सुनने के बाद भी एक भजन सरकार के समय में कुछ सुंदर साथ गाया करते थे, कहते हैं इतनी वाणी-चर्चा सुनकर दिल ना दहलता है, सारे बेसुध हो गए हैं ऐसा लगता है। हम कहते हैं एती आग सिर पर जली तू रया खांगड़ू होए, लेकिन हमारी स्थिति उससे भी गई गुजरी है। एक होता है मोम, ठीक है, मोम जो है वो आग की गर्मी से पिघल जाता है, बर्फ भी पिघल करके पानी बन जाता है, ठीक है। पत्थर जैसा कठोर पदार्थ भी सूर्य के किरणों के संपर्क में आने पर भले ही ना पिघले, वो गर्म हो जाता है। हम तो ठंडे के ठंडे, हम पर कोई असर नहीं होता है। इसलिए ना हमें खांगड़ों का उदाहरण मायने करता है, ना हमें पत्थर दिल कहना शोभा देता है। हमारे लिए कोई उदाहरण लागू ही नहीं होता है। शायद इसीलिए हम अपनी आत्म जागृति की अवस्था में वहीं के वहीं हैं। आज से दस साल पहले भी हम उस स्थिति में थे, आते थे, चर्चा सुनते थे, भंडारा करते थे और उसके बाद में चले जाते थे। और आज भी हमारी स्थिति कौन सी है? आए हैं, लगभग पाँच या सात दिन से चर्चा सुन रहे हैं, गुम्मट जी बंगला जी जाते हैं, हम परिक्रमा करते हैं, उसके बाद वापस आते हैं और हमारी स्थिति फिर अगले एक साल तक के लिए हम फिर वापस उसी डेली रूटीन में चले जाते हैं और हम फिर खाने के लिए जीने लगते हैं। इसलिए कह रही हैं इंद्रावती जी कि देख तू निस्बत अपनी, मेरी रूह तू आँखा खोल, तै तेरे कानों सुने हक बका के बोल। तूने राज्य के और अखंड परमधाम के बोल सुन रखे और उस बोल को, उस शब्द को सुनने के बाद भी तुम्हारी स्थिति कौन सी है? जैसे ढाक के तीन पात कहते हैं ना, ढाक के तीन पात वाली स्थिति हमारी है।
अगले साल भी हम आएंगे, आएंगे ना, कोई मना थोड़ी करेंगे, आएंगे, ज़रूर आएंगे, और इससे ज़्यादा लोग आएंगे। लेकिन स्थिति आना मायने नहीं रखता, चर्चा सुनना भी मायने नहीं रखता, क्योंकि वाणी क्या कहती है, सूता होए सो क्या करना है, सूता होए सो जागियो, जागा सो बैठा होए, बैठा ठाड़ा होइयो, ठाड़ा पाँव आगे भरे सोए। हमारी स्थिति कौन सी है? सूता होए सो जागियो, उसके बाद में फिर से सो जाइयो, ठीक है ना। सोने के बाद हम जग जाते हैं, और जागते कैसे हैं? क्योंकि जागना दो तरीके से होता है और जगाना भी दो तरीके से होता है। जागना और जगाना दोनों दो तरीके से होता है। एक तो सुबह सुबह मम्मी उठाती हैं घर में अपने बच्चों को, छः बजे का अलार्म लगाया होगा, तो माँ आवाज़ लगाएगी बेटा उठ जा, कान में आवाज़ पड़ रही है, पहले अलार्म की आवाज़ पड़ती है तो पता चल जाता है कि चलो समय हो गया है। मम्मी आवाज़ लगाती है, मम्मी की आवाज़ भी कान में पड़ती है, और फिर जब दोबारा मम्मी बुलाती है कि चलो उठ जाओ, तो कहती है मम्मी उठ गया। लेकिन मम्मियों को पता है कि वो कितना जगना होता है। जब तक छः बजे वाला अलार्म दस दस मिनट बाद बज के सात नहीं बज जाता, तब तक कोई उठता नहीं है। हमारी स्थिति भी अभी ऐसी ही है। तो जागना तो हो गया दो तरीके से, है कि नहीं? पहला जागना हो गया जैसे मम्मी जगी है, क्योंकि उसको पता है कि अगर अभी नहीं जगी तो बच्चे की गाड़ी छूट जाएगी, उसको चिंता है। लेकिन दूसरा जागना हो गया बच्चे का, उसको पता है अलार्म बज रहा है, गाड़ी आने वाली है, मम्मी सारा काम कर रही है, लेकिन मुझे क्या लेना देना। हमको पता है तारतम की टिकट मिली है हमें, भजन गाया करते हैं निज धाम की गड्डी में हम, तो हमें तारतम का टिकट तो मिल गया, अब हमें क्या लेना देना। हम ऐसा सोच रहे कि टीटी हमें घर से आकर के उठा करके ले जाएगा, है ना। तो पहला जागना और दूसरा जागना समझ में आया। अब जगाने वाले की स्थिति भी कैसी है? एक होता है जाग जा, जैसे मम्मी जगा रही थी। दूसरा होता है दो दोस्त अगर पास में सो रहे हों, एक की नींद अगर गलती से उठ जाती है, कहते हैं, ए उठना, ठीक है, वो खुद भी नींद में है, वो खुद भी नींद में है, लेकिन बोलते ए उठना। जैसे एक उदाहरण से मैं समझाता हूं। एक बार क्या हुआ, दो आलसी एक बेर के, बेर तो सब समझते हैं ना, बेर के पेड़ के नीचे सो रहे थे। सुबह सुबह एक व्यक्ति वहां से गुजरता है तो एक आलसी उसको इशारे से बुलाता है, धीरे धीरे करके इधर आओ। उसने सुन लिया, बाई चांस देख लिया, आई कांटेक्ट हुआ, देखा तो पता चला कि वो इशारा कर रहा है पास में आने के लिए। उसको लगा कि ये दोनों बीमार हैं, तो उसको पता नहीं ना आलसी, उसको लगा कि बीमार है। जब पास में गया तो बोलता है कि ये बेर उठा के मेरे मुंह में डाल दो ना, ठीक है, ये बेर उठा के मुंह में डाल दो ना, बिल्कुल हाथ के पास में हाथ पहुंच सकता है, इतनी तो कोई बीमारी नहीं होती। तो उसको पता चला कि हाँ ये आलसी है, ठीक है। तो वो बोलता है कि कितने बड़े आलसी हो तुम, ये बेर तो खुद भी तुम उठा करके मुंह में रख सकते हो। तो बगल में जो दोस्त सो रहा था वो बोलता है कि भाई साहब ये तो इतना आलसी है पूछो मत, रात भर कुत्ता मेरा मुंह चाटता रहा लेकिन इसने हटाया नहीं, ठीक है। हम भी ऐसे ही जाग रहे हैं जैसे दो दोस्त थे, हमारी जागृति चाहे जागने वाले की हो चाहे जगाने वाले की हो, अधिकतम सबकी बात मैं नहीं कर रहा, ठीक है। हमारी स्थिति ऐसी ही है, हम जगाते भी उसी तरह से हैं और हम जागते भी उसी तरह से हैं। तो हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को या ब्रह्म सृष्टि का दावा लेने वाले सुंदर साथ को, क्योंकि ब्रह्म सृष्टि होना या उसका दावा लेना दोनों अलग-अलग बात है। क्योंकि जब दावा लिया जाता है, किसी कुर्सी पर बैठा जाता है, किसी गादी पर बैठा जाता है, तो अधिकार जो मिलता है, ब्रह्म सृष्टियों को राज्य ने कौन सा अधिकार दिया? दुनिया को अखंड करने का बोलते हैं ना, इतना बड़ा दावा ले रखा है। दुनिया में बड़े-बड़े महापुरुष हुए, ठीक है, विष्णु भगवान के 24 अवतार माने जाते हैं, ठीक है, और उन अवतारों में से दुनिया के लोग क्योंकि जितना जानते हैं उतनी पहचान करते हैं, वो कहते हैं विष्णु के जितने भी अवतार हुए उनमें कृष्ण का अवतार सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली हुआ, ठीक है। दुनिया के लोग ये मानते हैं और कहते हैं विष्णु नाम नाम च सर्वेषाम सारत सारम परात्पर कृष्णेति सुंदर नाम मंगल मुक्तिदायक, वो मुक्तिदायक है ऐसा बोलते हैं। लेकिन वही कृष्ण मुक्ति के संबंध में क्या कहते हैं? उन्होंने कहीं मुक्ति के संबंध में गीता में कोई ज्ञान नहीं दिया। वो कहते हैं जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु ध्रुवो जन्म मृतस्य च तस्माद अपरिहार्यार्थे न त्वं शोचितुमर्हसि। वो कहते हैं कि जो जन्म लिया है उसका मरना निश्चित है और जो मरता है उसका दोबारा जन्म लेना निश्चित है। मुक्ति की कोई बात उन्होंने नहीं की। और हम ब्रह्म सृष्टि क्या दावा करते हैं? मोहे दिल में ऐसा आइया ए जो खेल देखा ब्रह्मांड, तो क्या देखी रे हम दुनिया, जो इनको न करो अखंड। दुनिया को अखंड मुक्ति देने का दावा किसने किया? ब्रह्म सृष्टि ने। तो ये अधिकार ही तो हुआ ना। सुख शीतल करो संसार, दुनिया को शीतल सुख देने का अधिकार किसके पास है? किसके पास? ब्रह्म सृष्टि के पास। लेकिन अधिकार के साथ में क्या जुड़ता है? फर्ज, कर्तव्य, ड्यूटी। जब तक फर्ज नहीं अदा करते, जब तक कर्तव्य नहीं निभाते, तब तक अधिकार किसी को नहीं मिल सकता। तो हमने क्या किया? मीठा मीठा गप और कड़वा कड़वा, ठीक है। जो जितने बड़े पद पर पहुंचता है वो उतने ही बड़े, उतने ही नुकीले कांटों के ताज को पहनता है। अब हमने दावा लिया दुनिया को अखंड मुक्ति देने का, दुनिया को जगाने का, दुनिया को जागृत करने का, लेकिन क्या हम स्वयं जागृत हो पाए? हम कहते हैं ये सुख देऊं किसको? हम कौन है? हम कौन है? ब्रह्म सृष्टि। और हम किसको सुख देंगे? ये सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को। तो क्या हमें पता है कि इसमें वास्तव में सुख है? पता है? जब हमें नहीं पता कि इसमें सुख है, हम कहते हैं, पहले कहा हमने ए सतवाणी मथ के लेऊं जो इनको सार। पहली बात हमने मथा, क्या हमने मंथन किया? नहीं। जब मंथन नहीं किया तो सार नहीं निकला। फिर अगले चरण में कहते हैं इन सार में कई सत सुख, लेकिन हमने क्या किया? पहले चेन को ही हमने तोड़ दिया ना। जब हमने मथा ही नहीं तो सार नहीं निकला। जब सार नहीं निकला तो कैसे पता चला कि इसमें सत सुख है, इसमें अखंड सुख है, इसका पता नहीं चला। और जब हमें खुद नहीं पता कि इसमें सत सुख है, जब हमने उस सुख को लिया ही नहीं, तो हम दूसरे को कैसे कह सकते हैं कि ये सुख देऊं? देने की बात कैसे कर सकते हैं जब हमने स्वयं ग्रहण नहीं किया? हमारी स्थिति तो ऐसी, हम कहते हैं ना, आंख का अंधा और नाम नयन सुख। ठीक है, हमारे जेब में फूटी कौड़ी नहीं है और हम लाखों का करोड़ों का कर्ज देने की बात करें, और कर्ज भी नहीं, खैरात, कर्ज भी नहीं, हम दान देने की बात करें, जबकि हमारे जेब में दो पैसा भी नहीं है। जब हमने स्वयं उस सुख को नहीं लिया, हमने जब स्वयं उस आनंद को नहीं लिया, तो हम ये कैसे दावा कर सकते हैं कि हम ये सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को? और जब ये सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को नहीं कह सकते तो मैं क्या कह रहे हैं? चौपाई, चौपाई पूरा कीजिए ना, तारतम्य तो सबको याद है। ये सुख देऊं ब्रह्म सृष्टि को, न हमने वाणी मंथन किया, न हमने सार निकाला, न हमने उसके सुख को स्वयं ग्रहण किया। जब स्वयं नहीं लिया तो दूसरों तक पहुंचाने की कोई बात ही नहीं आई। और जब हमने ये शर्त पूरा नहीं किया, जब हमने ये कर्तव्य पूरा नहीं किया, तो मैं अंगना नार का अधिकार हमें नहीं मिल सकता। इसीलिए अगर हम ये अधिकार चाहते हैं तो वापस जाइए रिवर्स में, हमें रिवर्स में जाना पड़ेगा और फिर वहां से शुरुआत करनी पड़ेगी जहां से हम रास्ता भटके थे। हम क्या करते हैं, अगर हम गलत कट ले लेते हैं तो वापस वहां पहुंचते हैं जहां यू टर्न होता है, है ना। और यू टर्न लेकर के जहां से हम गलत रास्ते पर गए थे वहां पहुंचते हैं। अब हमें वापस वहां जाने की ज़रूरत है। पहले वाणी मंथन से शुरू कीजिए, वाणी मंथन करके उसका सार लीजिए, उसका सार ग्रहण करके स्वयं भी सुख लें और दूसरों को सुख दें। और उस सुख को लेने के लिए हमें अपनी आत्मिक दृष्टि को खोलने की ज़रूरत है, क्योंकि शारीरिक दृष्टि को खोलेंगे तो किसका सुख लेंगे? शारीरिक दृष्टि से शारीरिक का सुख लेंगे, आत्मिक दृष्टि से हम आत्मा का सुख लेंगे। इसीलिए हम सभी ब्रह्म सृष्टियों को प्रेरित करते हुए कह रहे हैं, देख तू निस्वत अपनी मेरी रूह तू आँखा खोल। अब हमने हक बका के अखंड के शब्द भी सुन रखे और इन शब्दों को सुनने के बाद में ये बानी सुनते जिनको आवेश न आया अंग, सो नहीं नहचे वासना ताको करूं। किसका, किसके भले करना है, किसके साथ करना है? जीव के साथ करना है। और हम कभी ये चाहेंगे नहीं। एसी के टिकट के अधिकारी होते हुए कोई जनरल डिब्बे में दरवाजे में लटकते हुए जाना चाहेगा? नहीं ना। जब हमारे पास इतना अधिकार है, बस थोड़ा सा कर्तव्य पूरा करने की देरी है, ठीक है। तो इसलिए हम इस फर्ज को अदा करें, ब्रह्म सृष्टि होने के फर्ज को अदा करें, अधिकार तो अपने आप मिल जाएगा। राज्य ने क्या कहा? पहले मोह को सब जानसी, पीछे होसी तुम्हारी पहचान। राज्य की, राज्य को सब जानेंगे, उसके लिए ब्रह्म सृष्टियों को अपना अधिकार, अपना कर्तव्य पूरा करना है। उसके बाद में ब्रह्म सृष्टियों का जो अधिकार है वो भी उन्हें मिल जाएगा। ब्रह्म सृष्टियों का अधिकार है दुनिया को अखंड मुक्ति देने का, और वो तो दूसरा अधिकार है। पहला अधिकार कौन सा है? दूसरा अधिकार है दुनिया को अखंड मुक्ति देने का। पहला अधिकार कौन सा है? स्वयं को भी तो सुख चाहिए ना, ठीक है। तो स्वयं की आत्मजागृति पहला अधिकार है, और वो ब्रह्म सृष्टियों का जन्म सिद्ध नहीं कह सकते इसको, क्योंकि ब्रह्म सृष्टि जन्म नहीं लेती, लेकिन ब्रह्म सृष्टियों का अधिकार तब से है जब से उनका संबंध राज्य के साथ जुड़ा हुआ है। तो आत्मजागृति ब्रह्म सृष्टियों का जो अधिकार है उसके लिए बस थोड़ा सा कर्तव्य पालन करने की देरी है, उसके बाद सारे के सारे कर्तव्य अपने आप मिल जाएंगे। सारी की सारी जो कड़ी पहले टूटी हुई थी वो सारी कड़ियाँ अपने आप मिल जाएंगी और इसके बाद हमारी जो ट्रेन है वो अपने आप जागृति के पथ पर चल पड़ेगी और फिर हम सभी ब्रह्म सृष्टि मिल करके उस मंजिल तक पहुंचेंगे जिसको हम पर आत्म की जागृति कहते हैं। ठीक है, तो इसलिए हम शुरू से प्रयास करें, सभी सुंदर साथ नियमित रूप से वाणी का अध्ययन करें, नियमित रूप से वाणी की चर्चा को सुने और जितना हम सुनते हैं, क्योंकि इससे पहले प्रकरण के आखिरी चौपाई में कहा, केती कहूँ मेहर महबूब की जो रूहें देखो सौर कर। जितना ब्रह्म सृष्टियों को समझ में आता है, ब्रह्म सृष्टियाँ उसको सौर करके देखे, उसको आचरण में ला करके देखे, तब ब्रह्म सृष्टियों को राज्य की मेहर का पता चलेगा, उनकी समझ आएगी और तभी हम अपनी आत्मजागृति और परात्म की जागृति की तरफ बढ़ेंगे और अपनी अपने मूल लक्ष्य को हम प्राप्त करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। देख तू निस्वत अपनी, मेरी रूह तू आखा खोल, तै तेरे कानों सुने हक बका के बोल, हक बका के बोल। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की।